हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल सुबह इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड होने वाला है, उसको बिल्कुल भी मिस मत करना, रिमाइंडर सेट करके रख लेना। एंड उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज है इन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, आप चाहो तो इनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों स्टॉक मार्केट में एक ज़बरदस्त बहुत बड़ा मेगा भूकंप हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ये भूकंप किसने लाया है? तो दोस्तों ये भूकंप लाया है reliance industry ने। यस दोस्तों, reliance industry की अगर मैं बात करूँ तो कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत है नहीं। इंडिया की number one company as per the market capitalisation के हिसाब से मैं लिस्टिंग के हिसाब से यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। एंड रिलायंस की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, उनका एक्सपांशन बढ़ते ही जा रहा है। जैसे कि कुछ ही सालों पहले आपको याद होगा रिलायंस ने टेलीकॉम में एंटर किया था जियो के माध्यम से, देन रिलायंस ने रिटेल में एंटर कर लिया रिलायंस रिटेल के चलते, एंड then अलग अलग बिजनेस में रिलायंस एंटर करते ही जा रहा है एंड आगे भी करेगा। सो दोस्तों रिलायंस की अगर हम लोग बात करें, हाल ही में ही आपको याद होगा फाइनेंशियल सर्विसेज में भी रिलायंस ने एंटर कर लिया जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के चलते। इसके चलते आपको ये भी पता है कि एक शेयर आपको एक्स्ट्रा मिलेगा अगर आपके पास रिलायंस का शेयर होगा तो। एंड जैसे ही अनाउंसमेंट हुआ था, पेटीएम जैसी बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनियां, बजाज फाइनेंस जैसी कंपनी में भी थोड़ा सा हम लोग को हल्का सा झटका लगते हुए देखने को यहाँ पे मिला था, क्योंकि बहुत बड़ा प्लेयर बाजार में एंटर कर रहा है। सो ये तो हो गई पुरानी खबर। देन दोस्तों अभी हाल ही की लेटेस्ट खबर क्या सामने आ रही है कि दोस्तों रिलायंस अभी यहाँ पे फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड, जिसको हम लोग प्यार से एफएमसीजी बोलते हैं, सो एफएमसीजी सेक्टर में ऑफिशियली अनाउंसमेंट यहाँ पे मतलब एंट्री से रिलेटेड अनाउंसमेंट कर चुका है। सो दोस्तों डेफिनेटली रिलायंस का एफएमसीजी में एंट्री करना ये बाकी एफएमसीजी प्लेयर के लिए सरदर्द साबित हो सकता है। एंड कौन-कौन से कंपनीज को यहाँ पे चैलेंज अभी यहाँ पे मिलने वाला है वो मैं आपके सामने यहाँ पे जरूर रखूंगा। प्लस उसी के साथ साथ बाकी कंपनीज की क्यों बैंड बच सकती है एंड रिलायंस को कैसे इसका फायदा हो सकता है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है वो भी मैं आपके सामने यहाँ पे जरूर रखने वाला हूँ। तो डेफिनेटली दोस्तों रिलायंस ने जो अपना ब्रांड लॉन्च किया है एफएमसीजी के अंडर वो है दोस्तों इंडिपेंडेंस, कन कन में भारत। ये ब्रांड उन्होंने फिलहाल तो यहाँ पे क्या किया, टैगलाइन के साथ इन्होंने यहाँ पे लॉन्च किया है। जैसे मैंने आप लोगों को बोला ये उनका एफएमसीजी का ब्रांड सामने यहाँ पे आ चुका है। सो, जैसे मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों कि यहाँ पे जो रिलायंस की जो कंपनी है एफएमसीजी, उसका नाम है रिलायंस कंज्यूमर प्रोडक्ट, जो कि एफएमसीजी में जैसे मैंने आप लोगों को बताया। एंड ये किसके अंडर आती है, रिलायंस रिटेल के अंडर आ जाती है। रिलायंस रिटेल का पूरा नाम है आरआरवीएल, जिसको हम लोग बोलते हैं Reliance Retail Ventures Limited. So definitely ये फुल्ली ओनेड सब्सिडरी है आरआरवीएल के अंदर ये आ जाती है। सो डेफिनेटली आरआरवीएल भी कोई से अलग से लिस्टेड है नहीं, तो इसका बेनिफिट अल्टीमेटली अगर आपको उठाना ही है तो reliance industry केवल ये एक ही स्टॉक Stock Market में फिलहाल तो लिस्टेड है। So definitely Reliance consumer product ये बाजार में एंटर करते हुए देखने, मतलब ऑलरेडी यहाँ पे है, बट इस ब्रांड के चलते उसकी एंट्री यहाँ पे होने वाली है। एंड ये जो लॉन्च था हम लोग को ऑलरेडी देखने को यहाँ पे मिल चुका है, जैसे मैंने बताया ब्रांड इंडिपेंडेंस ये गुजरात में हम लोग को इसकी चलती शुरुआत होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो कंपनी यहाँ पे पैक फूड से रिलेटेड एंट्री करते हुए देखने को मिल रही है, जो कि एफएमसीजी के अंडर ही यहाँ पे आ जाती है। अभी कंपनीज ने कुछ यहाँ पे चीज़ें सामने रखी है एफएमसीजी में क्या क्या उनका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो रहेगा, तो इसमें आप देख सकते हैं स्टेपल्स देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे, उसी के साथ साथ प्रोसेस फूड्स देखने को आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे। डेली इसेंशियल्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये सारी चीज़ें आप लोगों को अभी रिलायंस के अंडर आप लोगों को एफएमसीजी के बिजनेस में देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। अभी जैसे उन्होंने ये सारी चीज़ें लॉन्च की है तो आप लोगों को पता ही है बड़े-बड़े प्लेयर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, उनको ज़बरदस्त कंपटीशन मिलने वाला है, जैसे कि Adani Wilmar, Tata Consumer, ITC, ये भी सेम प्रोडक्ट्स में हम लोग को यहाँ पे उनका जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है उसमें काम करते हुए देखने को मिल जाते हैं, तो उनको तो डेफिनेटली यहाँ पे टक्कर मिलने वाली है। जितना बिजनेस आप लोगों को पता है कंपटीशन यहाँ पे बढ़ जाता है, कंज्यूमर के लिए, कस्टमर के लिए अच्छी बात होती है, बट बिजनेसेस के लिए बुरी बात, क्योंकि मार्केट डिवाइड यहाँ पे हो जाता है। सो ये देखना पड़ेगा कि रिलायंस किस प्रकार के बिजनेस करता है एंड किसका मार्केट शेयर यहाँ पे ईट करता है। जिसका मार्केट शेयर वो ईट करेगा डेफिनेटली हम लोग को उस कंपनी के शेयर प्राइस में धीमे धीमे करके गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों नेक्स्ट अभी हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर। अभी फिलहाल रिलायंस रिटेल की बात करें तो isha ambani के अंडर हम लोग को ये कंपनी देखने को मिल जाती है। एंड इसी से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो isha ambani ने ये बात बोली है कि एफएमसीजी ब्रांड उन्होंने लॉन्च किया है, मतलब एफएमसीजी के अंदर जो इंडिपेंडेंस नाम के थ्रू मतलब जो ब्रांड है उसके तहत उन्होंने सारी चीज़ों को लॉन्च किया है। उसमें कुछ उन्होंने पॉइंट्स ऐड किए, जैसे कि अगर आप देख सकते हो, खास करके ये देखिए एडिबल ऑयल की अगर हम लोग बात करें, आप लोग सोचते होंगे ना कि Adani Wilmar का नाम क्यों है, तो यहाँ पे Patanjali का भी नाम आना चाहिए, उन एडिबल ऑयल से रिलेटेड उनका भी बिजनेस है तो ये एंटर कर रहे हैं। उसी के साथ साथ पल्सेस की एक बात करें तो वो भी एंटर यहाँ पे सेगमेंट हो रहे हैं। ग्रेन्स की अगर हम लोग बात करें, पैक्ड फूड की अगर हम लोग बात करें, डेली जो भी रोज़मर्रा की जो चीज़ें हम लोग को लगती है खाने से रिलेटेड, स्पाइसेस की बात हो, इन सभी सेक्टर में रिलायंस अभी धीमे धीमे करके हम लोगों को एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले, जो कि एफएमसीजी के अम्ब्रेला के ही अंडर हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों ऐसे और भी अलग अलग छोटे मोटे बिजनेसेस है जिनके चलते रिलायंस की बातचीत यहाँ पे चल रही है। रिलायंस ने अपना टारगेट रखा है कि आने वाले पाँच साल में वो एक करोड़ ऐसे लोग हैं जो एफएमसीजी से रिलेटेड बिजनेस करते हुए देखने को मिल जाते हैं, उनके साथ वो यहाँ पे जुड़ना चाहेंगे। कुछ कंपनीज को वो खरीदने की भी कोशिश यहाँ पे कर सकते हैं एंड उन्होंने कहा कि पांच बड़े ब्रांड्स के साथ ऑलरेडी उनकी बातचीत यहाँ पे चल रही है। सो ये रिपोर्ट के जरिए आई हुई खबर है, बट नो डाउट फिलहाल अभी इससे रिलेटेड ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुका है, तो इस खबर को भी फिलहाल हम लोग यहाँ पे नकार नहीं सकते। तो डेफिनेटली दोस्तों रिलायंस अभी यहाँ पे हम लोग को क्या करते हुए देखने को मिल रहा है, एफएमसीजी मार्केट में एग्रेसिवली एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड इसके चलते बाकी जो प्लेयर्स रहेंगे उनके हम लोगों को अभी एक चैलेंज मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। अभी जैसे मैंने कहा कि रिलायंस ने एंटर किया है तो सबसे बड़ा रिलायंस का स्ट्रेंथ क्या है दोस्तों, तो रिलायंस का स्ट्रेंथ है यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि दो से तीन साल पहले रिलायंस ने जो पहले से ही जो बीज रोके रखा था वो अभी पेड़ बनते हुए देखने को मिल रहा है। एंड वही उनके लिए सबसे बड़ी स्ट्रेंथ साबित होने वाली है, मतलब सोशल मीडिया। यस दोस्तों, फेसबुक आप सभी लोगों को याद होगा, व्हाट्सअप आपको याद होगा, राइट। उसी के साथ साथ इन्हीं के अंडर हम लोग को इंस्टाग्राम भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है, मार्क जुकरबर्ग, इन्हीं के अंदर ये सारी कंपनीज आ जाती है। एंड रिलायंस के जो बिजनेस में है इन्हीं कंपनीज में निवेश करके यहाँ पे रखा हुआ है, इसी का इस्तेमाल रिलायंस आने वाले समय में यहाँ पे करने वाला है। सो लोगों तक पहुँचना बहुत ही ईजी हो जाएगा रिलायंस के लिए, क्योंकि सोशल मीडिया की अगर हम लोग बात करें, व्हाट्सअप की बात करें, उसी के साथ साथ इंस्टा की बात करें, फेसबुक की बात करें, तो बहुत ही एग्रेसिवली लेवल के ऊपर ऑलरेडी ये लोगों के अंदर यहाँ पे आ चुका है। सोशल मीडिया का कंजम्पशन लोग कितना करते हैं आप सभी लोगों को ऑलरेडी यहाँ पे पता होगा ही होगा। सो डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं ये सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है जिसके चलते रिलायंस को अपनी मार्केटिंग करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जो भी नई चीज़ उनको लॉन्च करनी है वो ज़बरदस्त तरीके से लॉन्च कर सकते हैं। एंड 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 ऐसी कोई बात नहीं कि ये सिर्फ इन्हीं चीज़ों के ऊपर वो निर्भर रहेंगे। रिलायंस का जियो मार्ट तो है ही। सो जियो मार्ट के शेल्फ के ऊपर अभी रिलायंस के खुद के भी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे जैसे कि डीमार्ट के रहते हैं। तो डेफिनेटली एक कमाल का बिजनेस मॉडल फिलहाल तो रिलायंस हम भी हम लोगों को आगे बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बात की है दोस्तों कि ये जो शुरुआत यहाँ पे हुई है वो आने वाले समय में और भी अलग-अलग एक्विजिशंस में यहाँ पे तब्दील हो जाएंगी। तो अल्टीमेटली जो रिलायंस का जो बिजनेस है वो हम लोग को एफएमसीजी सेक्टर में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बड़ा होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। एंड जैसे मैंने आपको ये भी बताया कि रिलायंस एंटर कर रहा है किसी पर्टिकुलर सेक्टर में, तो ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, एक बहुत बड़ा ब्रांड है। लोग मतलब खरीदने के पहले ही मतलब ये कहेंगे कि हाँ रिलायंस से रिलेटेड है ना तो ठीक ही है, कोई ट्राई करना होगा तो शायद से वो ट्राई भी कर सकते हैं। एंड रिलायंस का एक आपको पता ही है कॉम्पिटिशन में मतलब कंपटीशन खत्म करने का उनका एक यूनिक तरीका, कौन सा यूनिक तरीका? यस, वो थोड़ी सी चीज़ों को सस्ते दाम में लेकर आते हैं। अभी ज़ीरो में तो नहीं देख सकते यहाँ पे फिलहाल, बट सस्ते दाम में चीज़ों को लेकर आते हैं। एंड जैसे ही सस्ते दाम में आ जाते तो आपको पता है कि एक पर्टिकुलर ग्रुप ऐसा रहता है, अलग-अलग टाइप के मतलब कंज्यूमर्स रहते हैं। कुछ लोग ऐसे रहते हैं जो कि बिल्कुल भी ब्रांड के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, बट कुछ लोग ऐसे भी रहते हैं जहाँ पे सस्ता उनको मिल जाता है वो ईजिली शिफ्ट हो जाते हैं। सो रिलायंस उनको ईजिली टारगेट कर सकते हैं, ऐसा उन्होंने मल्टीपल सेक्टर में ऑलरेडी ऐसा किया था। तो डेफिनेटली ऐसी चीज़ें भी आप लोगों को आने वाले समय में देखने को मिल सकती है। एंड अगर एक बार रिलायंस ने ऐसा किया एंड अगर वो शायद से अगर जो फर्स्ट टाइम यूज़ करने वाले में से अगर 10-15% को भी अगर कन्वर्ट कर पाए अपनी ओर, तो डेफिनेटली रिलायंस का मार्केट शेयर हम लोग को धीमे धीमे करके ग्रो होते हुए देखने को भी यहाँ पे मिल सकता है। तो डेफिनेटली दोस्तों ये बाकी प्लेयर्स के लिए बिल्कुल भी अच्छी खबर नहीं है। अभी इसके चलते आप लोग ये सोचोगे क्या ITC में एग्जिट कर ले, क्या Tata Consumer प्रोडक्ट में हम लोग एग्जिट कर ले, क्या Adani Wilmar में एग्जिट कर ले, Patanjali फूड्स में एग्जिट कर ले, Marico में एग्जिट कर ले, डाबर में एग्जिट कर ले। तो ऐसा एग्जिट करने की जरूरत नहीं है दोस्तों, ये पहले देखना पड़ेगा। मैंने शुरुआत में ही आप लोगों को बोल दिया कि रिलायंस अगर एंटर कर रहा है पहले तो वो कितना सक्सेसफुल होता है ये देखना पड़ेगा। अगर वो सक्सेसफुल हो रहा है, उनका मार्केट शेयर अगर ग्रो हो रहा है, तो चेक करना पड़ेगा कि किसके मार्केट शेयर को वो खा रहा है करके। एंड जिसको मार्केट शेयर को वो खा रहा है डेफिनेटली उस कंपनी के शेयर प्राइस पे हम लोग को इंपैक्ट देखने को मिलेगा एंड उस पर्टिकुलर शेयर में आप लोगों ने विचार करना चाहिए, रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। अभी जो बड़े प्लेयर्स रहते हैं वो डेफिनेटली इस अनाउंसमेंट के बाद एक्टिव तो हो ही जाएंगे, बहुत ही अच्छी तरीके से वो बिजनेस करेंगे। तो ये सारी आगे वाली इफ बट वाली चीज़ें हैं, उसके ऊपर फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। तो आप भी अपनी राय जरूर कमेंट सेक्शन में रख सकते हो। यहाँ पे क्या आपको लगता है रिलायंस का एफएमसीजी का बिजनेस ग्रो करेगा एंड अगर करेगा तो कौन से बाकी बिजनेसेस को यहाँ पे खतरा है? क्या आपको लगता है ITC को खतरा है या फिर Tata Consumer या फिर Adani Wilmar, Patanjali foods, Marico, Dabur, बहुत सारे अलग अलग बिजनेस है, कौन से बिजनेस को वो यहाँ पे इंपैक्ट करवा सकता है? सो आप भी अपनी कीमती राय जरूर कमेंट सेक्शन में यहाँ पे रख सकते हो, मैं वो राय यहाँ पे पढ़ना पसंद करूंगा। सो आशा करता हूँ दोस्तों रिलायंस से रिलेटेड अभी एफएमसीजी में Entry यहाँ पे होने से रिलेटेड बात उन्होंने यहाँ पे बोल दी है। अभी देखना पड़ेगा कि और कौन कौन से वो एक्विजिशन का सरप्राइज यहाँ पे फैक्टर सामने रखते हैं। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अकाउंट अगर अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को मेरे साइड से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।